तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel DTH tricks world में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको Catvision कंपनी के बहुत ही कमाल के H D M P G four set top box के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। इस सेट टॉप बॉक्स में दोस्तों आप अपने मोबाइल से मूवीज़, फोटोज़ और वीडियोज़ को बहुत ही आसानी से कास्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस कमाल के सेट टॉप बॉक्स के बारे में पूरी जानकारी पाने के लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। वीडियो पूरा देखेंगे तभी दोस्तों आपको इस सेट टॉप बॉक्स के बारे में पूरी जानकारी मिल पाएगी। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दिए। चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कर दिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरह का बॉक्स मिलता है, जहाँ पर सबसे ऊपर Catvision कंपनी की ब्रांडिंग की गई है। आपको बता दूं कि दोस्तों Catvision I S O certified company है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये दोस्तों D B S two free to air set box है, जो कि फुल एच डी एक हज़ार पिक्सल को सपोर्ट करता है, जिसका मॉडल नंबर है सी एस आर चार सौ एक एच पी। इसमें आप दोस्तों डी डी फ्री के सारे के सारे चैनल चला सकते हैं। इसके अंदर दोस्तों आप अपने मोबाइल से मूवीज़, फोटोज़ और वीडियोज़ को भी कास्ट कर सकते हैं। इस सेट बॉक्स में ट्यूबी कास्ट ऐप का सपोर्ट मिल जाता है, जिसकी मदद से दोस्तों आप अपने मोबाइल से यूट्यूब की वीडियोज़ को, अपने मोबाइल की फोटोज़ को और वीडियोज़ को इसमें बहुत ही आसानी से कास्ट कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आपको वाईफाई बिल्ट इन मिलता है, तो कोई वाईफाई डोंगल अलग से लगाने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे लिखा है कि कंपनी ने एक मिलियन से भी ज़्यादा केबल और सैटेलाइट सेट बॉक्स बेच दिए। यहाँ पे दोस्तों B I S registration number लिखा हुआ है, जो कि आप देखते हैं बहुत ही कमाल का सेट बॉक्स है। दोस्तों इस सेट बॉक्स को आप किसी भी डिश एंटीना पे लगा सकते हैं। बस दोस्तों आपको उस डिश एंटीना को डी डी फ्री की पोजीशन पे सेट करना होगा। उसके बाद में दोस्तों आप इसमें सारे के सारे चैनल बिल्कुल फ्री टू एयर चला सकते हैं लाइफ टाइम। तो देखते हैं यहाँ पर दोस्तों कुछ इसके फीचर लिखे हुए हैं जो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके। दोस्तों इसके अंदर आपको चार हज़ार चैनल की स्टोरेज मिल जाती है, जो देखते हैं सारे के सारे फीचर यहाँ पे लिखे हैं जो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। और इस तरफ दोस्तों कंपनी के एड्रेस और कॉन्टैक्ट डिटेल दी गई है, जो कि आप देखते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हिंदी में लिखा हुआ है, तो ये भी आप पढ़ सकते हैं। और इस तरफ देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा है कि इसके अंदर आपको क्या क्या एसेसरी मिलती है। एक अडेप्टर मिलता है, एवी लीड भी मिल जाती है, एच डी एम आई केबल भी मिलती है, मैनुअल मिलता है, बैटरी मिल जाती है और डीलक्स रिमोट यानी यूनिवर्सल रिमोट आपको इसमें मिलता है और एक सेट बॉक्स में मिलता है। तो वो देखते हैं जुलाई दो हज़ार बीस की ही पैकिंग है इसकी। और इस तरफ दोस्तों हिंदी में लिखा हुआ है, जो कि आप ये भी पढ़ सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब दोस्तों मैं आपको इसको अनबॉक्स करके बता देता हूँ
कि इस बॉक्स में आपको क्या क्या एसेसरी मिल जाती है।
तो यहाँ पर देखिए ये रिमोट मिलता है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का रिमोट है। ये देखिए रिमोट आप देखते हैं यूनिवर्सल रिमोट है, तो दोस्तों इससे आप अपनी टीवी को भी ऑपरेट कर पाएंगे बहुत ही आसानी से। तो देखते हैं यहाँ पे Catvision कंपनी की ब्रांडिंग की गई है। तो ये रिमोट मिलता है, ऑडियो वीडियो लीड मिल जाती है और दो बैटरी मिलती है। और यहाँ पर दोस्तों आपको एक एच डी एम आई केबल भी मिल जाती है बहुत ही अच्छी क्वालिटी की। तो ये देखते हैं। और साथ में दोस्तों आपको एक पावर अडेप्टर मिलता है बारह वोल्टेज का, इसको सप्लाई देने के काम में आता है। और ये सेट बॉक्स है, तो इसको मैं साइड में रख देता हूँ। और यहाँ पे दोस्तों देखते हैं ये दोस्तों डी डी फ्री की जो चैनल लिस्ट है वो यहाँ पे बताई गई है।
तो ये चैनल दोस्तों अपडेट होते रहते हैं, आप सभी जानते हैं। और ये दोस्तों यहाँ पर इसका यूजर मैनुअल है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया गया। तो अगर आप इसे भी पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अब मैं आपको सेट टॉप बॉक्स के बारे में बता देता हूँ, इनको मैं साइड में रख देता हूँ और आपको सेट टॉप बॉक्स के बारे में जानकारी दे देता हूँ। तो यहाँ पर इसमें सेट टॉप बॉक्स निकलता है, तो देखते हैं हार्ड प्लास्टिक में आता है। वेंटिलेशन बहुत ही अच्छी दी गई है हीट को बाहर निकालने के लिए, ऊपर भी और नीचे की तरफ भी। और यहाँ पर देखिए दोस्तों Catvision का लोगो दिया गया और सामने की तरफ आप देखते हैं यहाँ पे एच डी लिखा हुआ है, क्योंकि दोस्तों ये H D M P G four set box है। यहाँ पर दोस्तों इसकी I R sensor दी गई है और यहाँ पर देखिए Catvision लिखा हुआ है, सी एस आर चार सौ एक एच पी इसका मॉडल नंबर है। और यहाँ पर दोस्तों एक एल ई डी दी गई है जो कि इसे ऑन करने पे यहाँ पे ऑन होती है। साइड में बटन दिए गए हैं तीन, पावर ऑन ऑफ के और चैनल अप डाउन के। तो ये देखते हैं पीछे की तरफ यहाँ पे दोस्तों एंटीना इनका पोर्ट दिया है, जो डिश से वायर आता है वो आपको इसमें लगाना होगा। एक यूएसबी का पोर्ट यहाँ पे दिया है और एक यूएसबी का पोर्ट यहाँ पे दिया है। तो दोस्तों इसमें आप अपने मेमोरी कार्ड और पेन ड्राइव की वीडियो और फोटोज़ को भी चला सकते हैं बहुत ही आसानी से। HDMI का पोर्ट यहाँ पे दिया है, तो जो आपकी एलईडी या एलसीडी टीवी है तो उसमें भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं HDMI केबल के द्वारा। एवी आउट का पोर्ट यहाँ पे दिया है, तो जो आपकी पुरानी सीआरटी टीवी है तो उसमें भी आप इसे चला सकते हैं। और यहाँ से इसे आपको सप्लाई देनी होगी बारह वोल्टेज की। और made in India B I S registration number यहाँ पे लिखा हुआ। तो देखते हैं वेंटिलेशन बहुत ही अच्छी दी गई है दोस्तों हीट को बाहर निकालने के लिए, तो हीटिंग का कोई इशू नहीं होने वाला। और देखते हैं बहुत ही कमाल का सेट बॉक्स है दोस्तों। इसमें आपको वाईफाई बिल्ट इन मिलता है, कोई वाईफाई डोंगल अलग से लगाने की जरूरत नहीं है। तो देखते हैं बहुत ही कमाल का सेट बॉक्स है। तो दोस्तों अब मैं इसे आपको अपने टीवी के साथ में कनेक्ट करके बता देता हूँ कि किस तरह से इसमें सेटिंग मिलती है और किस तरह से आपको मेन्यू मिलता है। तो आप ध्यान से देखते रहिए वीडियो।
तो दोस्तों अब मैं इस सेट टॉप बॉक्स को अपने टीवी के साथ में कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखते हैं ये हमारा बॉक्स रहा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं इसमें एंटीना इनका जो वायर आता है वो लगाऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एंटीना इनका वायर लगाना होगा पीछे, और उसके बाद में दोस्तों मैं इसमें HDMI cable connect कर दूंगा इसमें, और उसके बाद में इसे पावर सप्लाई दे दूंगा। जैसे आप इसे पावर सप्लाई देंगे तो यहाँ पे रेड एलईडी ऑन हो जाएगी, जो कि दोस्तों सेट टॉप बॉक्स पूरी तरीके से ऑन होने के बाद में ये ग्रीन हो जाती है। तो ये देखते हैं यहाँ पे ग्रीन हो चुकी है।
तो मैंने इसे रीस्टार्ट कर दिया और यहाँ पर देखिए Catvision का लोगो आ चुका है। तो ये देखते हैं कुछ इस तरह से स्टार्ट होता है। और दोस्तों स्टार्ट होने पे वाईफाई डोंगल है इसमें वो ऑटोमेटिक इनेबल हो जाता है। और ये देखिए वाईफाई डिवाइस प्लगइन लिखा हुआ आ चुका है ऑटोमेटिकली, क्योंकि इसमें वाईफाई इनबिल्ट मिलता है। और दोस्तों अब मैं आपको मेन्यू बता देता हूँ। तो रिमोट से मेन्यू का बटन दबाएंगे तो दोस्तों कुछ इस तरह से मेन्यू ओपन होगा। सबसे पहले आपको चैनल लिस्ट मिलेगी, जिसमें आपको टीवी चैनल लिस्ट मिल जाती है। यहाँ से दोस्तों आप चैनलों को फेवरेट कर सकते हैं, लॉक कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं और एडिट भी कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। और इसके बाद में आपको रेडियो चैनल लिस्ट मिलती है, फिर टाइमर सेटिंग मिलती है और यहाँ पे डिलीट ऑल का ऑप्शन मिलता है आखिर में। तो यहाँ से आप सभी चैनलों को डिलीट कर सकते हैं। और इसके बाद में दोस्तों आपको इंस्टॉलेशन मिलता है, जिसमें सबसे पहले आपको सेटेलाइट लिस्ट मिलती है। तो यहाँ पर दोस्तों आप कोई भी नया सेटेलाइट ऐड कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, स्कैन कर सकते हैं और सिग्नल भी आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। और दोस्तों रिमोट से ऑडियो का बटन दबाएंगे तो यहाँ पर ट्रांसपोंडर ओपन हो जाते हैं कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर दोस्तों आप ट्रांसपोंडर ऐड कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं और स्कैन भी कर सकते हैं। वापस ऑडियो का बटन दबाने पे दोस्तों सेटेलाइट ओपन हो जाएगी।
तो ये देखते हैं ये कुछ इस तरह से ओपन होता है। फिर बाद में दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है यहाँ पर, तो इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर देखते हैं इसके बारे में। और इसके बाद में दोस्तों आपको फैक्ट्री सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से आप अपने सेट टॉप बॉक्स को रीसेट कर सकते हैं। इसके बाद में यूएसबी अपग्रेड का ऑप्शन मिलता है, यूएसबी बैकअप का ऑप्शन मिलता है और गेम मिलते हैं। दो गेम आपको इसमें मिल जाते हैं, तो आप खेलना चाहते हैं वो खेल सकते हैं। फिर सिस्टम सेटिंग मिलती है, फिर जिसमें लैंग्वेज सेटिंग मिलती है, एवी सेटिंग मिल जाती है। तो एवी सेटिंग में कुछ इस तरह से ऑप्शन मिलता है। फिर आपको लोकल टाइम सेटिंग मिल जाती है, तो ये देखते हैं। और इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर पेरेंटल लॉक मिलता है और फिर बाद में ओएसडी सेटिंग मिल जाती है। ओएसडी सेटिंग में आप ये देखते हैं कुछ इस तरह से ऑप्शन मिलेंगे। फिर आपको फेवरेट का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर दोस्तों नेटवर्क का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आपको वाईफाई मिलता है सबसे पहले। तो इसे दोस्तों आप अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट से कनेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर देखिए मैं अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट से इसे कनेक्ट कर रहा हूँ। तो ये देखिए कनेक्टिंग वाईफाई प्लीज वेट लिखा हुआ आ रहा है और ये देखिए कनेक्ट हो चुका है। तो ये देखते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क करता है। तो इसके बाद में आपको कास्टिंग इन्फो मिलता है। तो आप दोस्तों अपने मोबाइल की फ़ोटोज़ वीडियोज़ को इसमें कास्ट कर सकते हैं, यूट्यूब की वीडियोज़ को भी कास्ट कर सकते हैं। तो उसके बारे में दोस्तों मैं अगली वीडियो में बताऊंगा आपको कि किस तरह से आप इसमें कास्ट कर पाएंगे। तो अगली वीडियो देखना ना भूलें। तो देखते हैं दोस्तों कुछ इस तरह से ऑप्शन आपको इसमें मिल जाते हैं। और इसके बाद में दोस्तों आपको मीडिया सेंटर मिलता है, जहां से दोस्तों आप अपने पेन ड्राइव और मेमोरी कार्ड की फ़ोटोज़ को और वीडियोज़ को यहां पे प्ले कर पाएंगे और म्यूजिक भी आप यहां से सुन सकते हैं। तो ये देखते हैं दोस्तों कुछ इस तरह का मेन्यू मिलता है। तो ये आपको इसमें ऑप्शन मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा इसमें इंटरफेस आपको मिलता है। और दोस्तों यहाँ पर अब मैं आपको इसके चैनल बता देता हूँ कि इसमें आपको कौन-कौन से चैनल मिलेंगे, तो आप ध्यान से देखिए। तो ये देखते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पर साइड में थोड़ा ब्लर किया ताकि कॉपीराइट इशू ना हो। बाकी आप देखते हैं यहाँ पर बैकग्राउंड में चैनल चल रहे हैं। तो ये देखिए डी डी फ्री डिश के ही चैनल है, जिसमें आपको जी अनमोल मिल जाता है। यहाँ पर ब्लर मैंने किया है दोस्तों ताकि कॉपीराइट इशू ना हो। बाकी आप देखते हैं बैकग्राउंड में चैनल चल रहा है। दंगल मिल जाएगा, सोनीपल मिल जाएगा आपको यहाँ पर, और स्टार उत्सव मिल जाता है। और यहाँ पर देखिए रिश्ते सिनेप्लेक्स भी है। तो ये देखते हैं आप ये सारे के सारे चैनल। दोस्तों इस लिस्ट में जो भी चैनल है वो सारे के सारे आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। कलर्स रिश्ते मिल जाएगा, बिफोर यू कड़क आप यहाँ पर देखते हैं, और जी अनमोल सिनेमा भी देखते हैं। और दोस्तों यहाँ पर बिग मैजिक भी आपको मिल जाता है। तो ये देखते हैं दोस्तों सारे के सारे चैनल बिल्कुल फ्री हैं। और साथ ही इसमें दोस्तों आपको एम पी जी फोर के जो चैनल आते हैं वो भी आप देख पाएंगे। और ये देखिए डी डी न्यूज़ एच डी जो कि फुल एच डी में है चैनल, तो इससे भी आप देखते हैं यहाँ पर। और देखिए बाकी चैनल भी आपको मैं बता देता हूँ कि और कौन कौन से चैनल हैं। तो ये देखते हैं ये सारे के सारे चैनल दोस्तों बिल्कुल फ्री है। तो अभी दोस्तों इसमें एक सौ सतहत्तर चैनल आ रहे हैं टीवी के, तो ये आप बिल्कुल फ्री में देख पाएंगे यहाँ पर। और देखते हैं दोस्तों वीडियो क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है इसकी।
तो देखते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा ये सेट टॉप बॉक्स है। दोस्तों इस सेट टॉप बॉक्स को आप अपने किसी भी डिश एंटीना के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। बस उस डिश एंटीना को आपको डी डी फ्री डिश की पोजीशन पर सेट करना होगा। उसके बाद में दोस्तों आप डी डी फ्री डिश पे मौजूद सभी फ्री टू एयर चैनल का लाइफ टाइम फ्री में मजा ले सकते हैं। और दोस्तों कंपनी इसके साथ में आपको दो साल की वारंटी देती है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। दोस्तों ये सेट टॉप बॉक्स दो वेरिएंट में आता है। एक वेरिएंट में दोस्तों आपको वाईफाई इनबिल्ट मिलता है, कोई वाईफाई डोंगल अलग से लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, जो कि मुझे यहाँ पे कंपनी ने भेजा है। तो इसके अंदर दोस्तों वाईफाई इनबिल्ट है। और जो दूसरा वेरिएंट आता है उसके अंदर दोस्तों वाईफाई इनबिल्ट नहीं आता, उसके अंदर आपको वाईफाई डोंगल लगाना पड़ता है। तो ये देखते हैं। और इसके साथ में दोस्तों कंपनी आपको यूनिवर्सल रिमोट देती है, तो इसकी मदद से आप अपनी टीवी को भी ऑपरेट कर पाएंगे, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और दोस्तों इस सेट टॉप बॉक्स में आप अपने मोबाइल की फोटोज़ और वीडियोज़ को कास्ट कर सकते हैं। तो उसके बारे में दोस्तों मैं अगली वीडियो में बताऊंगा आपको, तो अगली वीडियो देखना ना भूलें।
और दोस्तों अब इस सेट बॉक्स की प्राइस की बात करें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर दोस्तों आप इस सेट बॉक्स की करंट प्राइस चेक कर सकते हैं और वहां से खरीद भी सकते हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में आप लिंक जरूर चेक कीजिए। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में इस सेट बॉक्स की अनबॉक्सिंग और पूरे फीचर बता दिए। तो अगर दोस्तों आपको इसको खरीदना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इसे खरीद सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो में इसके बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर दोस्तों आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी से संतुष्ट है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों का शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आप हमारी आने वाली सभी इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर देख पाएँ। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।